की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी की नेट की परीक्षा आने वाली है, उन सभी के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय जो है मैं लेके आई हूँ। तो देखिए, यूनिट नाइन जो इकाई नौ है आपका हिंदी निबंधों से संबंधित है। तो हिंदी निबंधों का संक्षिप्त विवरण, एक शॉर्ट नोट्स जो है मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ निबंधों के ऊपर। तो UGC NET में जितने भी निबंध लगे हुए हैं उनका संक्षिप्त रूप में यहाँ लेके आई हूँ। तो पहला है कविता क्या है, जिसके निबंधकार है रामचंद्र शुक्ल जी, और यह निबंध जो है सर्वप्रथम 1909 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। और कविता की परिभाषा जो है इस प्रकार से इसमें दी गई है। जिस प्रकार आत्मा की मुक्त अवस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्त अवस्था ज्ञान दशा कहलाती है। हृदय की इसी मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है, उसे कविता कहते हैं। इसमें जो है निम्न बिंदुओं को जो है मुख्य बिंदुओं को बात जो है मुख्य बताई गई है। तो कौन कौन से इसमें कवर किए गए हैं टॉपिक्स? सभ्यता के आवरण और कविता, कविता और सृष्टि का प्रसार, काव्य और व्यवहार के ऊपर, मनुष्यता की उच्च भूमि के ऊपर, भावना या कल्पना, कविता में सौंदर्य, कविता की आवश्यकता और कविता पर अत्याचार। तो इन सभी टॉपिक्स पर जो है इसमें चर्चा हुई है कविता क्या है में। इस निबंध में कविता के भाव पक्ष व कला पक्ष पर जो है बल दिया गया है। कविता के माध्यम से दूसरों के सुख दुख हर्ष विषाद का जो अनुभव है, जो कवि करता है, उन सभी के बारे में इस पर वर्णन किया गया है। कविता मनुष्य के जीवन को मनुष्यता की उच्च भूमि पर ले जाती है। और ये निबंध जो है किसमें संकलित है, तो चिंतामणि भाग एक में संकलित है और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी। अगला निबंध है मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, जिसके निबंधकार हैं विद्यानिवास मिश्र। इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी। और जैसे कि आप सभी जानते हैं विद्यानिवास मिश्र जो है एक ललित ललित निबंधकार है, तो उनका ये निबंध जो है एक ललित निबंध है। इस निबंध के माध्यम से लेखक की संवेदना द्वारा लोकतंत्र वेदना का सजीव चित्रण जो है किया गया है। लेखक ने लोक जीवन की अंतर्वेदना को राम के राजनीतिक के समय की घटना के माध्यम से बताया है। तो देखिए, लेखकों के बताने का जो तरीका होता है या निबंधकारों, तो किसी न किसी उदाहरण के स्वरूप वो समझाते हैं। तो इसमें राम के जीवन के संदर्भ में उनके राजनीति, राज्य तिलक के समय की जो घटना है, उसको जोड़ के उन्होंने ये निबंध लिखा है। तो इसमें मुकुट भीगना का क्या अर्थ है? ये एक प्रतीकात प्रतीकात्मक अर्थ है। तो इसका अर्थ हो गया कि मुकुट भीगना, यानी मुकुट जो है वो राज प्रतिष्ठा की बात होती थी और वो अगर भीग रहा है, यानी कि प्रतिष्ठा के नष्ट होने की बात जो है इसमें बताई गई है। इस निबंध में लेखक को दादी का गीत जो है याद आता है। दो पीढ़ियों, विचारों में जो अंतर है, उनकी सोच में जो अंतर है, इस समस्या को इस निबंध में बताया गया है। इस निबंध में लेखक ने अप्रत्यक्ष रूप से आज के लाखों करोड़ों बेरोजगार राम इस लोक में किस प्रकार से दर दर भटक रहे हैं, उनके प्रति जो चिंता है ये लेखक ने व्यक्त की है। तो मुख्य समस्या जो इस निबंध की है, राम का मुकुट भीग रहा है, वो आपको पता चल गया। अब इसमें कुछ प्रतीकात्मक जो स्वरूप है उनका वर्णन हुआ है। तो राम जो है युवा वर्ग के रूप में चित्रित हुआ है और सीता विवाहित युवती के प्रतीक के रूप में और मुकुट जो है वो मान सम्मान के रूप में, प्रतीक के रूप में यूज हुआ है। इस निबंध में प्रतीकों के माध्यम से वर्तमान समस्या युवकों के बिना बताए घर से दूर रहने का जो है संकेत देती है। बड़ों से झूठ बोलना, सिनेमा रात में देखने जाना, इन सब के माध्यम से बताया गया है कि बुजुर्गों को न केवल उनकी सुरक्षा की चिंता रहती है, बल्कि घर की प्रतिष्ठा की भी चिंता रहती है कि बच्चे जो है इस प्रकार से बाहर जा रहे हैं। इस निबंध में कहा गया है, राम भीगे तो भीगे, मुकुट न भीगने पाए, इसकी चिंता बनी रही। तो ये जो है इस निबंध में मुख्य चीज़ जो है मुकुट के संबंध में इसमें कहा गया है। अगला निबंध है मजदूरी और प्रेम, जिसके निबंधकार है अध्यापक पूरण सिंह। ये एक भाव प्रधान निबंधकार है और मार्क्सवादी विचारधारा से प्रभावित निबंध है। यह निबंध किसान जीवन से आरंभ होकर मजदूर और मशीन के द्वंद्व को जो है उजागर करती है। थोड़ा हैंड रिटन नोट्स है तो थोड़ा इसको मैनेज कर लीजिएगा, थोड़ा आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा। तो ये जो है किसान जीवन में किस प्रकार किसान जीवन से शुरुआत होती है और एक मजदूर और जो मशीन आ जाता है उसके बाद जो जीवन में परिवर्तन होता है ये इसमें चित्रित किया गया है। तो ये जो है कुछ भागों में विभाजित इसमें किया गया है। जो निबंध में एक कहानी टाइप से दी हुई है वो अलग-अलग भागों में विभाजित है। तो उसमें क्या है, पहला जो उदाहरण दिया गया है वो है हल चलाने वालों का जीवन कैसा होता है, उसका वर्णन किया गया कि उनका जीवन कैसा होता है, साधु, त्यागी और तपस्वी भरा उनका जीवन होता है। दूसरा है गड़ेरिए का जीवन, जो कि पवित्र प्राकृतिक जीवन होता है। तीसरा है मजदूर की मजदूरी, तो मजदूर की मजदूरी जो है वो क्या है, अनमोल है। मजदूरी और कला, ये क्या है? मशीनों की जो है, यहाँ कला से जो है, ये जो मशीनों की चीज़ें आ गई है, उसकी बात की है तो इसमें मशीनों की भर्त्सना की गई है। मजदूरी और फ़कीरी तो विकास के लिए जो है किस प्रकार से मजदूरी और फ़कीरी आवश्यक है, ये बात बताई गई है। समाज का पालन करने वाली दूध की धारा तो इसका अर्थ क्या हो गया? इसमें पवित्र हृदय से लिया गया है। पश्चिमी सभ्यता का एक नया आदर्श जो है इसमें प्रस्तुत किया गया है। मशीनों को छोड़ मजदूरी पर जो है ज़ोर दिया गया है, ये बात इसमें बताई गई है। प्रेम जो है मजदूरी है, कर्म मेहनत को प्रेम माना, ये बात इसमें कही गई है। अगला निबंध है उत्तर फाल्गुनी के आसपास, जिसके रचयिता है कुबेरनाथ राय जी। तो इसका प्रकाशन वर्ष है सन उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी। तो जब आप ये निबंध पढ़ेंगे तो आप कुबेरनाथ राय जी के निबंधों को ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि इनके निबंध जो है क्रमानुसार लगाना आता ही है, तो इनके निबंध ज़रूर देख लीजिएगा। वर्षा ऋतु की अंतिम नक्षत्र, उसको क्या कहते हैं? उत्तर फाल्गुनी। तो उत्तर फाल्गुनी क्या है? वर्षा ऋतु की अंतिम नक्षत्र। उत्तरा फाल्गुनी शब्द का प्रयोग नक्षत्र के लिए नहीं, बल्कि अब इसमें ये शब्द प्रयोग क्यों हुआ है उत्तर फाल्गुनी, तो इसका प्रयोग जो है नक्षत्र के लिए यहाँ नहीं हुआ है इस निबंध में, बल्कि मनुष्य की एक अवस्था विशेष के संदर्भ में जो है इसका प्रयोग किया गया है। इसमें जो है उत्तर फाल्गुनी यानी कि 40 से 45 वर्ष की जो आयु है उसको उत्तर फाल्गुनी कहा गया है। मनुष्य की आयु को ऋतुओं तथा नक्षत्रों के समान बताया गया है। मानसिक यौवन को निरंतर चिरंजीवी बनाए रखने पर जो है इसमें विचार किया गया है। तीस की जो उम्र होती है या तीस के बाद की जो उम्र होती है उसको घनघोर कुरुक्षेत्र जो है इसमें कहा गया है। देखिए इसमें क्या चीज़ क्या कही गई है वो चीज़ ज़रूर नोट कर लीजिए। तो इसमें जो है चालीस से पैंतालीस की उम्र जो है उसको उत्तर फाल्गुनी कहा गया है और तीस उत्तर की जो उम्र है उसको घनघोर कुरुक्षेत्र कहा गया है। इस निबंध के समय कुबेरनाथ राय की जो उम्र थी वो थी अड़तीस वर्ष। तीस वर्ष की उम्र सूर्य के समान सम्मिलित पावक जो है उसको कहा गया है तीस वर्ष की उम्र। और चालीस वर्ष के बाद की जो उम्र है वो बुद्धि घटती है, स्वीकार पंथी की भावना जो है जागृत हो जाती है। योग शास्त्र में मन की पांच अवस्थाएं जो है मानी गई है, क्षिप्त, विक्षिप्त, विमूढ़, निरुद्ध और आरूढ़। तो ये पांच अवस्थाएं देख लीजिएगा क्योंकि हो सकता है इन पे प्रश्न आ जाए। अब ये किसमें संकलित है? तो ये उनके निबंध संग्रह विषाद योग में जो है संकलित है।
अगला निबंध है उठ जाग मुसाफिर, जिसके रचयिता है विवेकी राय जी और ये जो है एक ललित निबंध है। इसका प्रकाशन वर्ष है सन 2012। इस निबंध संग्रह में कितने निबंध संग्रह संकलित है? तो इसमें 10 निबंध संग्रह जो है संकलित है। तो कौन कौन से हैं? मेरी दिनचर्या, कुछ आयाम, नमो वृक्ष है। तो इन निबंधों का जो है क्रम देख लीजिए, क्योंकि क्रमानुसार पूछा जाता है कई बार कि ये निबंध कौन से में संकलित है। मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि नमो वृक्ष है किस निबंध में संकलित है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये उठ जाग मुसाफिर में संकलित है। तीसरा जो है इसमें उठ जाग मुसाफिर है, चौथा है केना, पांचवा है ग्रीष्म बहार, छठा है तत ततः किम, सातवां है तीन डंडिया चोट उभरा समय और सवाल, आठवां है चिंता भारत के उजड़ते गांवों की, नौवां है गांव बनाम गांव और दसवां है सवाल जीवन का। तो ये सारे निबंध संग्रह जो है इसमें संकलित हैं। अपने जीवन और जगत के अनुभवों को लेखक ने इसमें जो है बताया है। पहले निबंध में उन्होंने क्या बताया है? अपने दैनिक जीवन के अनुभवों को बताया है। दूसरे निबंध में उन्होंने वृक्ष को आधार बनाया। देखिए पहला निबंध इनका क्या है, इसे मेरी दिनचर्या, तो इसमें उन्होंने अपने जो दिनचर्या है उनकी उसके बारे में बताया। दूसरा है नमो वृक्ष है, तो इसमें उन्होंने वृक्ष को आधार बनाकर लिखा है। तीसरा जो है उनका है उठ जाग मुसाफिर, इसमें उन्होंने स्व अनुभूति व सहानु स्वानुभूमि व सहानुभूति की बात जो है बताई है। चार, पाँच, छः और सात निबंधों में उन्होंने ज्ञान के अलग अलग छोर के बारे में बताया है और अंतिम जो तीन निबंध है उसमें हृदय है, तो इस निबंध संग्रह के जो है हृदय है, इसमें उन्होंने सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक पक्ष को उजागर किया है। तो अंतिम तीन जो है इसमें नौ, दस, आठ, नौ, दस, चिंता भारत के उजड़ते गांव की, गांव बनाम गांव और सवाल जीवन का, तो इसमें उन्होंने सांस्कृतिक, राजनीतिक और सामाजिक पक्ष को जो है बताया है। तो उठ जाग मुसाफिर उनका कितना नंबर का निबंध है? तो बारहवां निबंध है। इस निबंध में उन्होंने अपने ग्रामीण जीवन का वर्णन किया है। ये एक संस्मरणात्मक निबंध है। अगला निबंध है संस्कृति और सौंदर्य, जिसके निबंधकार है नामवर सिंह। इसका प्रकाशन वर्ष है, इसके निबंधकार हैं नामवर सिंह और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ बयासी ईस्वी और ये उनके निबंध संग्रह दूसरी परंपरा की खोज में संकलित है। इस निबंध में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की सौंदर्यात्मक दृष्टि का जो है मूल्यांकन किया गया है, जहां सौंदर्य जो है विद्रोह का दूसरा नाम है, ये बात बताई गई है। और निबंध की शुरुआत जो है इसमें कहाँ से की गई है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के निबंध अशोक के फूल से की गई है। द्विवेदी जी के जी संस्कृत चिंतन को, संस्कृति चिंतन को जो है उन्होंने इस निबंध में उजागर किया है।
तो यहाँ ये शुरुआत देख लीजिएगा कि इस निबंध की शुरुआत कहाँ से की गई है? अशोक के फूल उनके निबंध से। दिनकर जी के संस्कृति के चार अध्याय की निबंध की भी चर्चा इसमें की गई है। उनके संस्कृति चित्रण चिंतन जो है इसके प्रति है। सौंदर्य वस्तुतः जो है सृजन का व्यापार है, इस बात की चर्चा की है। दिनकर अज्ञेय जी के विचारों पर भी इसमें चर्चा की गई है। जयशंकर प्रसाद और उनके रहस्यवाद की बात तथा भरत मुनि के नाट्य शास्त्र की का वर्णन भी इसमें किया गया है। नारी सौंदर्य की बात पर शुक्ल से वो असहमत है। जो नारी ने के प्रति जो सौंदर्य की बात शुक्ल जी ने बताई है, उनसे वो असहमत है और हजारी प्रसाद द्विवेदी और निराला जी से इस बात पर वो सहमत है। द्विवेदी जी के सौंदर्य और लालित्य मीमांसा के तीन सौंदर्य के बारे में बताया है। सौंदर्य को सौंदर्य न कहकर लालित्य कहना चाहते हैं। यह बंधन के विरुद्ध विद्रोह है और बंधन विद्रोही व्याकुलता के रूप देने का प्रयास किया गया है। सौंदर्य एक सर्जना है, मनुष्य की शिक्षा का परिणाम। <clears throat> सौंदर्य विद्रोह है, मानव मुक्ति का प्रयास है। तो ये जो है निबंध संस्कृति और सौंदर्य, तो इसमें संस्कृति के बारे में बताया गया है और इसके लिए इन्होंने इन निबंधकारों के निबंधों की चर्चा की है और सौंदर्य क्या है इनके ऊपर इन्होंने चर्चा की है। अब आगे के निबंध देखते हैं। तो चलिए अब आगे के निबंध करते हैं। तो देखिए पहला निबंध है दिल्ली दरबार दर्पण। इसका प्रकाशन वर्ष है अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी। ये जो है वर्णनात्मक शैली में लिखा गया है। इस निबंध में भारतेंदु जी ने 1877 की रिपोर्टिंग दिल्ली दरबार दर्पण के माध्यम से दिल्ली दरबार की बात जो है इसमें कही गई है। विक्टोरिया के भारत में सामग्री सामग्री जो है बनने की जो है इस में वर्णन किया गया है कि उन जब वो भारत में आई थी और यहाँ साम्राज्ञी बनी थी तो क्या सिचुएशन थी, क्या हालात थे उस टाइम पे, जो दरबार बनता था, सजता था और दरबार में किस प्रकार से स्वागत होता था, इन सभी का वर्णन इसमें किया गया है। इस निबंध में राजेश राज राजेश्वरी महारानी विक्टोरिया का जो है गुणगान किया गया है। वाइसराय द्वारा राजाओं से मुलाकात व तोहफे का वर्णन है। दिल्ली दरबार की भव्यता व लोगों का वर्णन इस निबंध में किया गया है। अगला निबंध है भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है, भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा। इसका प्रकाशन वर्ष है अठारह सौ चौरासी ईस्वी। इस निबंध में बलिया के ददरी मेले में, देखिए आपको निबंध की वस्तु, विषय वस्तु जो है पूछते हैं, तो इसमें बलिया के ददरी मेले में भाषण देने के लिए जो है ये निबंध लिखा गया। तो ये निबंध जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र ने मेले में उनको भाषण देना था, वहाँ के लिए उन्होंने ये निबंध लिखा था। यह निबंध हरिश्चंद्र चंद्रिका के दिसंबर अठारह सौ चौरासी के अंक में जो है प्रकाशित हुआ। तो किसमें प्रकाशित हुआ वो देख लीजिए। पत्रिका का नाम है हरिश्चंद्र चंद्रिका और सन है इसका अठारह सौ चौरासी ईस्वी।
जातीय और राष्ट्रीय प्रगति की आकांक्षा का प्रतिरूप है। कुरीतियों और अंधविश्वासों को त्यागने की बात जो इस निबंध के महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, मैं उन पर बात बता रही हूँ। शिक्षा, सहयोग व एकता पर बल दिया गया है। लोगों को आत्मनिर्भर बनाने की बात जो है कही गई है। समाज सुधार, आर्थिक विषमता, सामाजिक एकाग, एकता की बातें जो है इसमें कही गई है। राजनीति प्रगति, स्त्री जागरूकता की बात जो है इस निबंध में कही गई है। विदेशी भाषा व वस्तुओं को त्यागने की बात और अपने देश में उन्नति करने की बात जो है इसमें कही गई है। अगला निबंध है शिव मूर्ति, जिसके निबंधकार है प्रताप नारायण मिश्र। इसमें शिव मूर्ति से क्या तात्पर्य है? ईश्वर की, देखिए शिव, भगवान शिव, तो ईश्वर के मूर्ति की बात जो है इसमें कही गई है। इस निबंध में संस्कृति का उपपाठ निहित है, साथ ही यह कला का पाठ भी है। इसमें भारतीय मनीषा का जागरण निहित है। इस निबंध में प्रतीकों के माध्यम से जो है ये बताया गया है, भारत के शिक्षित वर्ग भारतीय संस्कृति और भारतीय प्रतीकों के प्रति कितना उदासीन है, ये बात इसमें जो है बताई गई है। शिव मूर्ति यानी शिव के, ईश्वर की मूर्ति के माध्यम से इसमें बताया गया है कि मनुष्यों के बीच जो है वैर नहीं होना चाहिए। अगला निबंध है शिव शंभू के चिट्ठे, जिसके रचयिता हैं बालकृष्ण भट्ट। इसका प्रकाशन वर्ष है 11 अप्रैल 1903 ईस्वी। इस निबंध में 1903 से लेकर 1907 के मध्य ये जो है इस सन में ये प्रकाशित हुआ था। कौन से पत्र में? भारत मित्र में ये प्रकाशित हुआ था। किस प्रकार का निबंध है? तो ये एक व्यंग्यात्मक निबंध है। शिव शंभू जो है इसमें एक कल्पित नाम जो है इसका वर्णन किया गया है और इसमें लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में भारतीय जनता की जो दुर्दशा थी उसका वर्णन इसमें किया गया है। तो इसमें शिव शंभू के चिट्ठे, जो चिट्ठे लिखे गए, कितने चिट्ठे लिखे गए हैं? आठ चिट्ठे लिखे गए हैं। चिट्ठे या हम निबंध जो भी कह लें, तो वो जो है लिखे गए हैं। और दो चिट्ठे जो हैं लॉर्ड मिंटो को लिखे गए हैं। तो कुल जो है आठ चिट्ठे लिखे गए हैं, जिसमें से दो चिट्ठे जो है लॉर्ड देखिए लॉर्ड कर्जन को, ये चीज़ मैं यहाँ क्लियर कर दूँ, लॉर्ड कर्जन को आठ चिट्ठे लिखे गए हैं और दो चिट्ठे जो है लॉर्ड मिंटो को लिखे गए हैं। तो उस समय जो भारत की स्थिति थी, राजनीतिक गुलामी, लॉर्ड कर्जन की जो क्रूरता थी, उन सभी को व्यंग्यात्मक तरीके से वर्णन करके इस निबंध, इस चिट्ठे में उन्होंने उनको बताया था। तो यहाँ इसका जो अनुक्रम है इस निबंध का वो कुछ इस प्रकार से है। अनुक्रमों को ज़रूर देखिएगा। पहला है बनाम लॉर्ड कर्जन, दूसरा है श्रीमान का स्वागत, तीसरा है वायसराय का स्वागत, वायसराय का कर्तव्य है। पीछे मत फेंकिए चौथा है, आशा का अंत पांचवा है, एक दुराशा छठा है, विदाई संभाषण सातवां है और बंग विच्छेद जो है आठवां है। तो ये आठ निबंध जो है लॉर्ड कर्जन को भेजे गए हैं, उन निबंधों का इसमें चर्चा किया गया है। अगला निबंध है नाखून क्यों बढ़ते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। ये उनके निबंध संग्रह कल्पलता में संकलित है, जिसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी। ये एक ललित निबंध है। नाखूनों का बार बार काटे जाने पर भी उनका बढ़ना, तो बढ़ने की बात, तो इसको जो है सभ्यता और विकास के साथ जो है निबंधकार ने जोड़ा है। वहीं पे इसको नाखूनों का बढ़ना जो है मनुष्य की पार्श्विक प्रवृत्ति व संघर्ष चेतना का जो है प्रतीक बताया गया है। नाखूनों का काटना सौंदर्य बोध व सांस्कृतिक चेतना का प्रतीक है, ये बताया गया है। भारतीयता की महत्ता, सामाजिक व्यवस्था, राजनीतिक चिंतन, भाषा, संस्कृति आदि पर जो है इसमें व्यंग किया गया है। इन सभी बातों का जो है इसमें प्रकाश डाला गया है। तो यहाँ मैंने आप सभी को ये सारे निबंध भारतेंदु, दिल्ली दरबार दर्पण, भारत वर्षोन्नति कैसे हो सकती है, शिव मूर्ति, शिव शंभू के चिट्ठे, कविता क्या है, नाखून क्यों बढ़ते हैं, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, मजदूरी और प्रेम, उत्तर फाल्गुनी के आसपास, उठ जाग मुसाफिर और संस्कृति और सौंदर्य, इन सारे निबंधों पर मैंने चर्चा कर दी है। तो आपका ये कंप्लीट टॉपिक जो है यूनिट नाइन जो है कंप्लीट हो जाता है। तो आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और नेक्स्ट टॉपिक हमारा कविताओं के ऊपर होगा, वो जल्दी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी आप सभी के लिए, ताकि परीक्षा से पहले जो आपकी ये यूनिट है सारी कंप्लीट हो जाए। नाटकों के ऊपर मैंने आप सभी को बता दिया था। और भी कोई टॉपिक चाहते हैं कि जल्द से जल्द कवर कर दिया जाए तो कमेंट ज़रूर करिएगा।